क्या आप भी हमेशा ro का पानी पीते हैं या जो बाहर बाजार में बोतल के अंदर पानी मिल रहा है, चाहे वो एक लीटर की है, पांच लीटर की है, बीस लीटर की है, इस तरीके का ही पानी आप पीने में और अपना खाना बनाने में इस्तेमाल कर रहे हैं? और आप जब भी अपना टेस्ट कराते हैं तो आपकी हड्डियां कमजोर आती हैं, आपको हमेशा यह थकान सी लगी रहती है। तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो के अंत तक मैं आपको बता पाऊंगा कि आप जो ये पानी पी रहे हैं इससे आपको क्या नुकसान हो रहा है और उसको ठीक करने के लिए आपको क्या करना भी चाहिए। नमस्कार, मेरा नाम dr indermohan khandelwal है और मेरे जीवन का उद्देश्य है कि मैं दस लाख वर्किंग प्रोफेशनल्स को मोटापा रहित कर उनका स्वप्न स्वरूप स्वस्थ सुंदर शरीर पाने में मदद कर पाऊं, जिसके लिए मैंने swasthians कम्युनिटी का निर्माण किया है और स्वास्थ्य संतुलन सिस्टम भी बनाया है। तो चलिए अब चलते हैं अपनी आज की लर्निंग की ओर। आजकल ज्यादातर लोग अपने घर के अंदर पानी का फिल्टर जरूर लगवाते हैं, पर जो पानी का फिल्टर होता है उसके अंदर एक टेक्नोलॉजी तो हमेशा ही होती है जिसको हम कहते हैं ro, जिसका फुल फॉर्म है reverse osmosis. इस टेक्निक के माध्यम से ही जो हमारे नलके में पानी आ रहा है उसके अंदर से उसके काफी सारे मिनरल्स निकाल दिए जाते हैं और उसको कम नमक वाला या सॉफ्ट वाटर में तब्दील कर दिया जाता है। और जब आप ये ऐसा पानी पीते हैं तो आपको ये पीने में ज्यादा मीठा सा लगता है। इसके अलावा काफी सारे और सिस्टम्स भी हमारे ये जो पानी के प्यूरिफायर हैं उसके अंदर होते हैं, जैसे यूवी सिस्टम हो सकता है। और आजकल तो कुछ ऐसे water purifier भी आ गए हैं जिसके अंदर पानी का पीएच को भी थोड़ा बढ़ाया जाता है, जिसको कि एल्कलाइज्ड वाटर कहा जाता है या कंगेन वाटर कहा जाता है। और इसके काफी सारे फायदे हमारे शरीर पर बताए जाते हैं। और आजकल ज्यादातर लोग किसी ना किसी टाइप के water purifier का इस्तेमाल अपने घर पे या अपने काम की जगह पर कर ही रहे हैं। अगर वो इस तरीके का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं तो भी उनके वहां पे कहीं और से भी ऐसा प्यूरिफाइड ro और चिल्ड वाटर आता है जिसका वो इस्तेमाल कर रहे हैं। कहने की बात यह है कि आजकल सबने कुएं का पानी या हम कहें जो नल के अंदर पानी आ रहा है उसको पीना बंद कर दिया है और इससे आपके शरीर पर बहुत ज्यादा नुकसान हो रहे हैं। कृपया इनको अब अच्छे से समझ लें, जिसकी वजह से आपका स्वास्थ्य और खराब होता जा रहा है। जो पहला नुकसान आपको होता है वो ये है क्योंकि अब जो ये पानी आप पी रहे हैं इसके अंदर काफी सारे मिनरल्स निकाल दिए गए हैं, ये बिल्कुल सॉफ्ट वाटर के अंदर आपने कन्वर्ट कर दिया है, तो आपके शरीर को बहुत कम मात्रा के अंदर दूसरे मिनरल्स मिलते हैं जो कि हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं। जैसे कि इसके अंदर से कैल्शियम, फास्फोरस, मैग्नीशियम और दूसरे और काफी इंपॉर्टेंट इलेक्ट्रोलाइट्स अब काफी कम हो जाते हैं। हमारे हड्डियों और दांतों के लिए कैल्शियम, फास्फोरस, मैग्नीज बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं। हालांकि हमारे पानी के अंदर ये कम मात्रा के अंदर होते हैं, लेकिन फिर भी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन भी मानता है कि हमारे पानी के अंदर इनको होना चाहिए और ये हमारे लिए जरूरी है। और ये जो बहुत सारे कम मिनरल्स हमारे शरीर में अब इस ro water की वजह से जा रहे हैं, इसकी वजह से हमारी हड्डियां कमजोर हो जाती हैं, हमारे दांत भी कमजोर होते हैं, जिसकी वजह से हमारी हड्डियों में फ्रैक्चर भी होता है, हमारे दांतों के अंदर भी ये जल्दी से खराब होने लग जाते हैं, इनके अंदर कैविटीज बनती हैं। तो ये नुकसान हमारे दांतों और हड्डियों को हो रहा है। और इसके ऊपर काफी सारी स्टडीज भी हुई हैं जो अपने आप में ये बताती हैं कि जो लोग ऐसे ro water का इस्तेमाल कर रहे हैं उसकी वजह से उनकी हड्डी और दांतों को ये नुकसान हो रहा है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और इस प्रकार की हेल्थ वीडियोस आपको पसंद आती हो तो अपने दोस्तों और परिवार वालों को जरूर शेयर करें, जिससे कि वो भी जल्द स्वस्थ और बेहतर हो जाएं। 2023 के अंदर एक स्टडी हुई जिसने इसको स्टडी किया और उसने बताया कि जो हम ये डीमिनरलाइज्ड वाटर पी रहे हैं, लो मिनरल कंटेंट का पानी पी रहे हैं, इसकी वजह से हमारी दांतों को और हड्डियों को नुकसान हो रहा है, उनकी जो स्ट्रेंथ है वो कम होती जा रही है, जिसकी वजह से हमें फ्रैक्चर होने के चांस बढ़ जाते हैं और हमारे दांत भी जल्दी खराब हो जाते हैं। 2024 के अंदर भी एक और स्टडी हुई जिसके अंदर उन्होंने स्टडी किया कि ऐसा पानी लगातार पीने से हमारे जो हड्डियां होती है उनके अंदर जो बोरोन भी होता है, जो हमारे शरीर के अंदर हड्डियां मजबूत करता है, उसका इफेक्ट काफी कम हो जाता है और हमारी हड्डियां कमजोर होने लग जाती हैं, जिसको कि हम ऑस्टियोपीनिया या ऑस्टियोपोरोसिस बोलते हैं। जो दूसरा नुकसान हमें यहाँ पर पहुंच रहा है वो ये है कि जो हमारे ro water और डीमिनरलाइज्ड वाटर है, इसकी वजह से हमारा जो अब वाटर हमें मिलता है उसका जो पीएच है वो थोड़ा घट जाता है, जिसकी वजह से अब ये जो नॉर्मल वाटर हमें बिल्कुल नॉर्मल और न्यूट्रल पीएच का मिलता है वो अब थोड़ा सा एसिडिक हो जाता है। और जब ये एसिडिक पानी हम अच्छी मात्रा के अंदर पीते हैं, और आप तो जानते ही हैं ज्यादातर लोग पूरे दिन के अंदर कम से कम डेढ़ दो लीटर पानी तो पीते ही हैं, तो उनके शरीर के अंदर भी एसिडिटी को बढ़ाता है, जिससे कि हमारे शरीर को ज्यादा काम करना पड़ता है कि उसे न्यूट्रलाइज करके हमारे बॉडी फंक्शंस और हमारे ऑर्गन्स अच्छे से काम कर पाएं। जो तीसरा नुकसान हमें यहाँ पर हो रहा है वो ये है कि जो हम ये ऐसा पानी खाना बनाने के अंदर भी इस्तेमाल कर रहे हैं, क्योंकि हमें लगता है ये बिल्कुल सेफेस्ट और प्योरेस्ट पानी है जिसका हमें इस्तेमाल करना चाहिए, तो क्या होता है कि आपके खाने के अंदर जो इंपॉर्टेंट मिनरल्स थे वो भी लॉस्ट हो रहे हैं। और ये काफी सारी स्टडीज में प्रूव हुआ है कि जब हम खाना बनाने के लिए या उसकी प्रोसेसिंग के लिए ऐसा सॉफ्ट वाटर इस्तेमाल करते हैं जिसके अंदर मिनरल्स की काफी कमी है, तो हमारे जो खाने के अंदर मिनरल्स हैं वो भी उसके साथ निकल जाते हैं। स्पेशली अगर आप उनका खाना बनाने की ऐसी प्रक्रिया में इस्तेमाल कर रहे हैं जैसे आप उन्हें उसके अंदर उबाल रहे हैं और वो पानी फेंक रहे हैं, ऐसे में तो उनका अमाउंट बहुत ज्यादा कम हो जाता है।
और एक स्टडी में ऐसा पाया गया कि जब हम ऐसा RO वाला पानी और लो मिनरल कंटेंट वाला पानी इस्तेमाल कर रहे हैं खाना बनाने के लिए, तो हमारा तकरीबन 60% मैग्नीशियम और कैल्शियम हमारे खाने से हमें कम मिलता है। वहीं पर कॉपर की जो एब्जॉर्प्शन होती है वो भी 66% तक कम हो जाती है। मैग्नीज भी तकरीबन 70% तक हमारे खाने से निकल जाता है और वहीं पे कॉपर तकरीबन 85% निकल जाता है। तो हमें इतने सारे ये जो हमारे खाने के अंदर न्यूट्रिएंट्स थे उनका खाने की प्रोसेसिंग के अंदर ही नुकसान हो रहा है, जिसका कि हमारे शरीर को और नुकसान होता है कि उसको अब बहुत ही कम मिनरल्स मिल रहे हैं जो कि उसके लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी हैं। हमारी जो पाचन क्रिया है उसके ऊपर भी इसका काफी फर्क पड़ता है। हमारी जो गट पेरिस्टालसिस होती है, हमारी जो आंत की मूवमेंट होती है वो कम हो जाती है। और आपने पाया होगा आजकल ज्यादातर लोग जो ऐसे पानी का इस्तेमाल कर रहे हैं वो कहते हैं उनके पेट में अफारा सा रहता है, उनका पेट फूला फूला रहता है, उनकी आंत के अंदर जैसे खाना रुका सा हुआ है वो आगे नहीं जा रहा है। तो ऐसी समस्याएं भी काफी लोगों को होती हैं। इसके अलावा उनको खाना पचाने के अंदर भी तकलीफ होती है, जिसकी वजह से उनकी आंत ये खाना अच्छे से पचा और एब्जॉर्ब नहीं कर पा रही, जिससे कि हमारे शरीर को कम पोषक तत्व मिलते हैं। इसके अलावा जो हमारा गट माइक्रोबायोम है, जिसकी वजह से हमारे शरीर को इतने सारे फायदे होते हैं, ऐसा पानी पीने से वहां भी बदलाव आता है और हमारे शरीर को यहाँ भी एक नुकसान हो रहा है। अगला नुकसान हमें होता है कि हमारा जो इलेक्ट्रोलाइट इंबैलेंस है वो थोड़ा बढ़ता चला जाता है, क्योंकि हमारे पानी के अंदर तो किसी प्रकार के मिनरल्स हैं ही नहीं, जिसकी वजह से आपने पाया होगा काफी लोगों को ये चलने फिरने में थकान सी महसूस होती है, उनका काम करने का मन नहीं करता, और अगर वो कुछ करते भी हैं तो उनके हाथ पैर के अंदर ये बाइटे या क्रैम्प से ज्यादा आते हैं, जिनसे उनको और तकलीफ भी होती है। और ये दिक्कतें इसलिए हो रही है कि हमारे खून के अंदर जो इलेक्ट्रोलाइट्स होने चाहिए वो उचित मात्रा के अंदर नहीं है, जैसे कि सोडियम, पोटेशियम, क्लोराइड, इनकी मात्रा हमारे शरीर में बिल्कुल मेंटेन होनी चाहिए। इसके अलावा अगर हमारे शरीर के अंदर मैग्नीशियम कम है तो हमारी जो मांसपेशियां हैं उनको भी ये कम मिलता है, जिसकी वजह से क्रैम्प्स हमें ज्यादा आते हैं। RO का पानी जिसके काफी सारे मिनरल्स निकाल दिए गए हैं, इसके अंदर एक जो बदलाव आता है वो ये है कि अब ये ज्यादा घुलनशील हो जाता है। कहने का मतलब इसके अंदर अब कोई भी चीज आएगी तो जल्दी से घुल जाएगी। तो इसका नुकसान हमें ये होता है कि हम इसको जिस मर्जी वेसल के अंदर, जो हमारा पानी का कंटेनर है उसके अंदर स्टोर करके रखते हैं, तो वहां पर हमें नुकसान होने की आशंका और बढ़ जाती है। और ज्यादातर लोग आजकल इसको प्लास्टिक्स में, प्लास्टिक की बोतलों के अंदर स्टोर करके रखते हैं, तो इससे ये नुकसान होता है कि उसके अंदर से जो माइक्रो प्लास्टिक इसके अंदर घुलने लग जाता है, जो कि हमारे शरीर के अंदर जा रहा है और हमारी अंग कोशिकाओं को नुकसान पहुंचा रहा है। और ऐसे पानी को अगर हम किसी ऐसे बर्तनों के अंदर रख रहे हैं जिसके अंदर हैवी मेटल्स का इस्तेमाल हुआ है, या मान लो वो कॉपर के हैं, तो उनके अंदर भी ये बदलाव आने वाला है कि जो हैवी मेटल्स है या कॉपर है उसके अंदर ज्यादा घुलेगा और हमें ज्यादा मात्रा के अंदर मिलेगा, जिसकी वजह से हमारे अंगों को और कोशिकाओं को नुकसान पहुँचने वाला है। ऐसे लो मिनरल कंटेंट पानी पीने से हमारे दिल को भी काफी नुकसान पहुँचता है। 2023 की एक लेटेस्ट स्टडी के अंदर हमें पता लगा है, जिसके अंदर उन्होंने स्कूल जा रहे बच्चों के ऊपर ये स्टडी की और उन्होंने पाया कि जिन बच्चों के स्कूल के अंदर उनको ये ऐसा पानी दिया जाता है जिसके अंदर मिनरल कंटेंट काफी कम है और अपने घर के अंदर भी वो ऐसे पानी का इस्तेमाल कर रहे हैं, बजाय कि जो उनके नलके के अंदर पानी आ रहा है, तो ऐसे बच्चों के अंदर होमोसिस्टीन लेवल्स बढ़ गए, जो कि हमारी दिल की बीमारी होने का अपने आप में एक बहुत बड़ा कारण होता है, जिससे कि हमारे दिल की जो नलकियाँ होती हैं उनके अंदर सिकुड़न पैदा होती है और वहाँ पर हमें दिल का दौरा होने के भी चांस काफी बढ़ जाते हैं। और अंत में ऐसा पानी पीने से जो हमें एक और बहुत बड़ा नुकसान हो रहा है वो ये है कि जब ये ro का पानी हम पीते हैं तो उसका एक लीटर पानी प्राप्त करने के लिए तकरीबन दो से ढाई लीटर और कुछ मशीनों के अंदर जो तीन तीन चार चार लीटर पानी वेस्ट भी होता है। तो कितना सारा पीने योग्य पानी हमारा यूँ ही वेस्ट सीवर के अंदर फेंका जाता है डेली बेसिस पे। जितने शहर हैं आप देखिए कितना करोड़ों लीटर पानी रोज यूँ ही वेस्ट हो रहा है। इसके अलावा जो वो बिजली और दूसरे खर्चे हैं जिनकी वजह से वो पानी फिल्टर किया जा रहा है, वो खर्चा अपने आप में एक अलग आयाम रखता है, जिससे कि हमारे पूरे एनवायरनमेंट के अंदर ये जो ग्रीन हाउस इफेक्ट है ये भी बढ़ता जा रहा है और कार्बन फुटप्रिंट बढ़ रहा है, तो हमारे एनवायरनमेंट को भी इससे बहुत ज्यादा नुकसान हो रहा है। तो मैं उम्मीद करता हूँ ये सारी जानकारी प्राप्त कर आपको अच्छे से पता लग गया होगा कि आपके ro के पानी से आपको कितना नुकसान पहुँच रहा है। तो कृपया आज से ही सतर्क हो जाएँ और ध्यान रखें कि अपने ro की सेटिंग को तुरंत ठीक करा लें ताकि आपको इस प्रकार के नुकसान ना हो। आपको क्या करना है कृपया उसे नोट कर लें। आप अपने ro के टेक्नीशियन को बुलाएँ, उसे कहें कि कृपया आपके घर पर आएँ और जो ये ro के अंदर पानी फिल्टर हो रहा है इसके TDS को आपको बढ़वा लेना है और इसको कम से कम आपको 300 करा लेना है। बेहतर रहेगा कि आप इसको 400 के अराउंड रखते हैं तो बिल्कुल बढ़िया रहेगा। ये टेक्नोलॉजी बनी थी ऐसी जगह के लिए जैसे कि जो लोग कोस्टल एरियाज में रहते हैं, समुद्र के किनारे रहते हैं, कि वहाँ पर नमकीन पानी है तो उसको कैसे पीने योग्य बनाया जाए, या फिर कुछ ऐसी जगह है जहाँ पे ग्राउंड वाटर के अंदर बहुत ज्यादा मिनरल्स हैं जिसको हम हैवी वाटर कहते हैं, कि उसको पीने योग्य बनाया जाए। तो इसका इस्तेमाल वहाँ तक सीमित ना होकर अब हर कोई व्यक्ति इसका इस्तेमाल कर रहा है, चाहे उनके नलके का पानी बिल्कुल बढ़िया हो, उसके अंदर किसी प्रकार का कोई इन्फेक्शन ना हो और वो पीने के अंदर भी बढ़िया हो, तो भी लोग जबरदस्ती ये ro लगवाकर अपने पैसों का नुकसान तो कर ही रहे हैं, साथ ही साथ अपने स्वास्थ्य का भी नुकसान पहुंचा रहे हैं। मैं उम्मीद करता हूं मेरी इस प्रकार की वीडियोस आपको पसंद आती होंगी। अगर आप उन्हें पसंद करते हैं तो कृपया उन्हें लाइक करें, शेयर करें, फॉरवर्ड करें जिस भी प्लेटफॉर्म पर आप उन्हें देख रहे हैं। अगर आप उन्हें यूट्यूब पर देख रहे हैं तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और यूट्यूब नोटिफिकेशन जरूर दबा दें, जिससे मेरी नई आने वाली यूट्यूब वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत प्राप्त हो जाए। आपकी वेट लॉस जर्नी में आप कहीं रुके हुए हैं, आपकी कुछ समस्याएं हैं, आपके कुछ क्वेश्चंस हैं, आपको कहीं और क्लैरिटी चाहिए तो उनको भी आप कमेंट बॉक्स में लिखकर भेज सकते हैं। मैं स्वयं उन्हें पढ़ता हूं, मैं जल्द ही उनका जवाब दूंगा। और कुछ क्वेश्चंस के लिए मुझे ऐसा लगा कि उन्हें एक डिटेल्ड विश्लेषण की जरूरत है तो उनके लिए एक नया वीडियो बनाकर भी जल्दी प्रस्तुत करूंगा। नमस्कार, धन्यवाद, खुश रहें, स्वस्थ रहें।